फ़्रांस कई सालों से अपने इस्लामोफोबिक नीतियों के चलते मानवाधिकार और मुस्लिम संगठनों के निशाने पर रहा है। फ़्रांस दो हज़ार ग्यारह में बुर्का बैन करने के बाद दुनिया का पहला देश बना जिसने बुर्का बैन किया था, जिसके बाद अब तक फ़्रांस में कई मुस्लिम विरोधी गतिविधियां देखने को मिली हैं। फ़्रांस के पूर्व राष्ट्रपति सरकोजी के कार्यकाल में इस्लामिक मूल्यों पर हमला उनकी राजनीति का आधार बन गया था। उन्होंने इस्लाम विरोधी नीतियों को धर्मनिरपेक्षता के बचाव के रूप में पेश किया था। दो हज़ार बीस में I S समर्थक द्वारा सैमुअल पेरी की हत्या के बाद फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रों ने भी इसी तरह की नीतियां अपनाई। सैमुअल पेरी पर पैगंबर मोहम्मद का विवादित कार्टून छात्रों को दिखाने का आरोप था। मैक्रों ने मुस्लिम सिविल सोसाइटी पर कार्रवाई शुरू की और फ्रांसीसी यूनिवर्सिटियों में इस्लामिक वामपंथ विचारधारा को रोकने के लिए सर्वे के आदेश दे दिए। लेकिन फ्रांस की दक्षिणपंथी पार्टी नेशनल रैली का इस्लाम को लेकर रुख इससे भी ज़्यादा सख्त है। उन्होंने पूरे चुनाव प्रचार के दौरान कई बार इस्लाम और प्रवासी विरोध बयान दिए हैं। हाल ही में दूसरे राउंड के नतीजों में लेफ्ट पार्टियों को मिली जीत ने देश के मुस्लिम समुदाय को एक अच्छी खबर दी है। ली पेन के नेतृत्व वाली दक्षिणपंथी पार्टी नेशनल रैली को इस चुनाव में भारी समर्थन मिल रहा है, जिसको रोकने के लिए फ्रांस के मोंटपेलियर से लेकर मार्सेल तक मुस्लिम संगठनों, इतिहासकारों और वकीलों ने लोगों का आर एन के खिलाफ वोट करने के लिए प्रेरित किया है। उनकी इस मुहिम के लिए कई ईसाई समुदाय के लोग भी शामिल थे। नीतियों के बाद the guardian से चालीस साल के अली ने कहा, हम खुश हैं क्योंकि हमें नक्सलवाद पसंद नहीं। उन्होंने कहा कि आर एन ने सैलरी, रिटायरमेंट और पेंशन के बारे में बात नहीं की, उन्होंने केवल विदेशियों और इस्लाम के बारे में बात की। यूरोपियन यूनियन के चुनाव के बाद ये जीत का दावा करने वाली नेशनल रैली की प्रमुख ली पेन ने दोहरी नागरिकता रखने वालों को खास नौकरियों से वंचित करने, विदेशी माता-पिता को फ्रांस में जन्मे बच्चों की राष्ट्रीयता खत्म करने और सार्वजनिक स्थलों पर हिजाब पर प्रतिबंध लगाने की बात कही है। ली पेन की पार्टी को पहले राउंड में बढ़त मिली, लेकिन मैक्रों की पार्टी और लेफ्ट पार्टियों के गठबंधन के साथ आने के बाद वो रन ऑफ राउंड में तीसरे स्थान पर रह गई है। फ्रांस में करीब पाँच मिलियन मुसलमान रहते हैं और देश की आबादी करीब सात फीसदी है।
फ़्रांस के मुसलमान अधिकतर गरीब और निचले कामकाज से जुड़े हैं। यहाँ अन्य देश की तरह विशाल मस्जिदें नहीं हैं, बल्कि ग्रोज़ों और इमारतों के बेसमेंट में कई मस्जिदें बनाई हुई हैं। फ्रांस इंटीरियर मिनिस्ट्री के मुताबिक लेफ्ट पार्टियों ने गठबंधन न्यू पॉपुलर फ्रंट ने सबसे ज़्यादा एक सौ बयालीस सीटें जीती हैं। वहीं राष्ट्रीय मैक्रों के नेतृत्व वाले गठबंधन ने एक सौ अड़सठ सीटें जीती हैं। इन दोनों गठबंधनों की सीटें मिला दें तो आंकड़ा साढ़े तीन सौ के पार चला जाता है, जो बहुमत के नंबर से ज़्यादा है। यानी ये दोनों फ्रंट मिलकर नेशनल रैली पार्टी को रोकने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। वहीं दक्षिणपंथी पार्टी नेशनल रैली को एक सौ तिरालीस सीटें मिली हैं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.